गुड इवनिंग, नमस्कार, कैसे हैं दोस्तों?
वो
दो क्रिकेट के दिग्गज।
दिग्गज।
दिग्गज तो क्या सर?
आप लोग हैं दिग्गज।
देखिए
नहीं सर नहीं।
हम तो ये था कि एक आपने कहा कि सोफा खाली नहीं होना चाहिए, चेयर
तो क्या कहते हैं ऐसे मौके पे? हाथ को आया और
मुंह ना लगा।
नहीं नहीं, हाँ मैच की बात, अरे अरे वाह वाह,
टेस्ट मैच की।
अब मैच ही की बात कर रहे हैं ना,
हाँ।
मुझे लगा सईद भाई कुछ और ही कहने लगे हैं।
अ, नहीं देखिए, जब भी विक्रांत भाई आप बैठते हैं तो बस ये लगता है कि आपसे कुछ अच्छी अच्छी बातें ले लें, बढ़िया।
हाँ तो दोनों तरफ होता है ना आदान प्रदान, और क्या।
म्यूचुअल म्यूचुअल क्लब है। नहीं लेकिन आज, आज तक पे भी जब मैच खत्म हो रहा था तो सईद भाई कर रहे थे एंकरिंग और मैं बीच में आया तो ये मुझे पूछ रहे थे, मैं एक्चुअली मदन जी के साथ खड़ा था। लास्ट 25 मिनट मतलब मैं स्टैंड बाय पे था, ये, ये एंकरिंग कर रहे थे और हम वहां पे कोने में उस पे देख रहे थे फोन पे, एक बॉल दो बॉल, तो मैं उनको बताया जा रहा था कि लाइट खराब हो रही है बट अंपायर चेक कर रहा है, कर रहा है, कर रहा है, कर रहा है, कर रहा है।
हम्म, हम्म,
इतनी पास आ गए और देखिए मैच का नतीजा हुआ ड्रॉ,
हम्म, बड़ा अफसोस हुआ।
दोनों नहीं हारी, दोनों नहीं जीते, लेकिन न्यूजीलैंड जीत के चला गया।
बिल्कुल।
क्यों?
न्यूजीलैंड को इस इस ड्रॉ में भी जीत दिख रही होगी।
न्यूजीलैंड इंडिया में आके मैच बचा गया ना। जो 9 विकेट जिसके गिर चुके हों और 25 मिनट बावन गेंदें उनके आखिरी दो बल्लेबाज खेल गए हों, इंडियन ओरिजिन के बाय the way, रविंद्र
हाँ हाँ हम्म, हाँ ये
सही बात है।
रचिन, जिनमें आज राहुल द्रविड़ और सचिन तेंदुलकर दोनों की आत्मा थी,
जो रचिन रविंद्र जो हैं वो हैं आपके बैंगलोर, उनका उनके जो पेरेंट्स हैं वो यहाँ से बैंगलोर से माइग्रेट हो गए थे।
हम्म,
और जो दूसरे एजाज पटेल हैं वो बॉम्बे में उनकी पैदाइश है।
क्या बात है, वाह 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 वाह, ये तो बहुत बड़ी खूबसूरत बातें होती हैं।
आप देख लीजिए।
इंडिया जीत गया।
अच्छा, मैंने पूछा राहुल, मैंने पूछा एंकरिंग के बीच में जब ब्रेक आया ना, तो हमने इनसे पूछा कि यार विक्रांत भाई ये बताओ कि ये दोनों ये तो इंडियन लग रहे हैं, इनका ओरिजिन तो आपने मुझे कहा कि इनका ओरिजिन इंडियन ही है, बिल्कुल खुश होकर।
हाँ, इंडियन। और रचिन जो हैं उनका नाम जो है रचिन रविंद्र, उनके जो पेरेंट्स थे, फादर जो थे वो राहुल द्रविड़ और सचिन तेंदुलकर के बहुत बड़े फैन थे।
हाँ हाँ अच्छा,
तो उन्होंने क्या किया, सचिन और राहुल के नाम से आर ए उठाया यानी रा, और
और रचिन, रचिन वही बना,
बाबा रे, अरे
सचिन के नाम से उन्होंने चिन
और जवागल
बाबा रे,
उठाया।
श्रीनाथ के दोस्त थे वो, तो श्रीनाथ अंकल जो है इस मैच में मैच रेफरी भी थे।
अरे बाबा क्या बात,
बिल्कुल। और राहुल द्रविड़ उधर कोचिंग कर रहे थे इंडिया की।
अरे मेरे रोंगटे खड़े हो जाते हैं कई बार ऐसी ऐसी बातें सुन के। मैं राहुल एक बात बताऊं, विक्रांत सर एक बात बताऊं आपको, बड़ी मजेदार।
रोंगटे तो
जी
आ, ये वॉशिंगटन सुंदर आया था ना, तो हम लोग शो कर रहे थे दोनों, मुझे समझ ही नहीं आ रहा था वॉशिंगटन क्या सुंदर आपने कहानी बताई थी, याद है उसके नाम की कैसे नाम रखा गया था।
जी।
तब भी मैंने कहा था यार ये क्या, क्या बात है यार, क्या बात है, वाह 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 वाह।
बट ये है कि राहुल डिसअपॉइंटेड तो इंडिया होगा क्योंकि आप होम टेस्ट मैच खेलते हो, भले ही आप नंबर एक टीम से खेल रहे हो, but all said and done world test championship के पॉइंट्स भी थे, पॉइंट्स आपके हाथ से निकल गए हैं।
हम्म।
I don't know, Rahul Dravid ने मैच के बाद पैंतीस हजार रुपए दिए हैं क्यूरेटर शिव कुमार को, वो अरसे से ग्रीन पार्क कानपुर के वही क्यूरेटर हैं
पिच क्यूरेटर।
जी, उनको मतलब इनाम कह लीजिए या जो भी मर्जी कह लीजिए, मदद कह लीजिए। मुझे लगता है कि विकेट तो मतलब bad advertisement for test cricket. ठीक है, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि वो गड्ढे पे खेलना चाहिए था, ढाई ढाई दिन वाली विकेट, एटलीस्ट बाउंस तो हो या टेस्ट मैच तो हो। पहले दिन <clears throat> जहां पर गेंद नीचे रह रही है, गिट्टों पे लग रही है, गिट्टे यू अंडरस्टैंड क्या क्या बोलते हैं, वही मैं आपसे जानना
ये क्या बोलते हैं इनको?
ये ये
चाहता हूं।
अरे काफ तो पीछे होती है, आगे वाले को क्या बोलते हैं? एंकल, एंकल, एंकल।
गिट्टे को क्या कहते हैं? व्हाट इज गिट्टा? Is right. And what is गोडा?
गोडा तो सबको पता है, गोडा खोता तो खोता मैं हूं।
है? एंड व्हाट इज खोता?
यहाँ कोई खोता नहीं, नहीं है बिल्कुल यार। राहुल आप, आप सयाने हो यार, खोते कैसे हो गए आप?
खैर तो तो नहीं, वो इसलिए क्योंकि अब ये यार अगेन वो चोटें आजकल लग रही है ना गोडों पे और गिट्टों पे लग रही है हमारी टीम में चोटें, टीम में, आज तक की टीम में।
गिट्टों पे।
तो खैर बट इस तरह के विकेट पे आप टेस्ट मैच नहीं खेल सकते।
गिट्टे गिट्टे।
ठीक है, मैं ये नहीं कहूंगा कि आपका पांचवें दिन थोड़ा बहुत बॉल घूमे यार, कम से कम बाउंस तो हो विकेट में। आपने न्यूजीलैंड की बड़ी हिम्मत है और बड़ी बहादुरी है कि वो ये टेस्ट मैच बचा के ले गए, बट यार इस तरह की विकेटों पे आप ये ये टेस्ट क्रिकेट की एडवर्टीजमेंट है।
और सबसे बड़ी बात ऐसा नहीं ना कि जैसे इंडिया में क्या होता है, विकेट जो है वो डिटीरिएट होती रहती है, जैसे जैसे वक्त आपका आगे आगे बढ़ता रहता है विकेट टूटती रहती है। जबकि हम बाहर जाएंगे, विदेशों में जाएंगे, वहां विकेटें बेहतर होती रहती है। पहले दिन बोलते हैं कि गेंदबाजों का बोलबाला रहता है, उसके बाद जैसे जैसे दो तीन दिन होते हैं तो आपके बल्लेबाज, हमारे यहाँ विकेट टूटती जाती है। इस विकेट में पहले दिन ही बाउंस खत्म था, मतलब पहले दिन ही गिट्टों पे लग रही थी आपके बॉल। और बट ये भी एक दूसरी तरफ अगर आप इसको अगर पॉजिटिव साइड देखनी है तो विकेट पांच दिन लास्ट करी है, बहुत कम होता है लास्ट, मतलब जो भी है पांच दिन टेस्ट, पांच दिन टेस्ट मैच चल गया इंडिया में।
नहीं, विकेट लास्ट क्या करिए, विकेट तो लो एंड स्लो ही है ना भाई। इस विकेट पे विकेट पे ये विकेट तो लो एंड स्लो ही थी ना, बॉल तो आ ही रहा था।
बिल्कुल मैं मैं उस बात पे मैं वो नहीं
बट ये है कि एक ड्रामेटिक एंड हो गया इस मैच का कि आपको याद रहेगा, अरे एंड में आके एक विकेट से मैच बचा लिया, सनसनीखेज हो गया। लेकिन ये टेस्ट मैच तो जिस विकेट पे खेला गया है, इस विकेट को याद ना ही करें तो अच्छा होगा।
नहीं याद, मैं बोल रहा हूं करना चाहिए आपको कि भाई ऐसी भी विकेट, ऐसा आप वो मत बनाइए जो आपने चेन्नई और अहमदाबाद में दिया था, बट आप ये भी मत बनाए।
तो बीच वाली विकेटें क्यों नहीं बना पा रहे हम?
बट बट मेरे हिसाब से देखिए इंडिया को पता था कि आपको क्या मिलने वाला है, क्योंकि जब प्री मैच प्रेस कॉन्फ्रेंस एक दिन पहले जब ये रहाणे आए थे तो उन्होंने ये बात कही थी, बोलते जी देखिए इंडिया में तो ऐसी ही विकेटें मिलेंगी और अब वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप का के पॉइंट्स भी हो गए हैं, तो उन्होंने लो बाउंस और स्लो वो का जिक्र किया था, वो तैयार तैयार थे।
तो क्या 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 मुझे फिर ये मैं आपसे जानना चाहता हूं, क्योंकि रहाणे का एज बैट्समैन ये टेस्ट मैच बड़ा खराब रहा है, सो मच सो कि लोग कह रहे हैं कि अब उनको आप टेस्ट मैच और ना खिलाओ।
देखिए कप्तानी के लिए भी अगर आप
मैं वही जानना चाहता हूं कि अगर वो इंडिया एक विकेट और ले लेता, देखिए रहाणे की कप्तानी में कभी मैच नहीं आ रहा इंडिया ने, ये वो कप्तान है जिनकी लीडरशिप की बात हुई थी जब ऑस्ट्रेलिया आप छत्तीस ऑल आउट हो गए और उसके बाद इन्होंने सीरीज जिताई, बट वक्त जब खराब आता है तो क्या वो कप्तानी में भी रिफ्लेक्ट हो गया?
आई थिंक मे बी अब अनफॉर्चुनेटली देखिए फेस जो है उस टीम का आपको अजिंक्य रहाणे दिख रहा था, बट आपको ये भी देखना पड़ेगा थिंक टैंक पीछे राहुल द्रविड़, राहुल द्रविड़ के टेस्ट करियर की एज अ कोच भी शुरुआत हुई है, एक ड्रॉ से हुई है, एक ऐसा मैच जो आपने घर पे खेला है।
किस्मत कह लें, वक्त कह लें, जो मर्जी कह लें।
बहुत रेयरली ऐसा होता है कि आप हार जाते हैं टेस्ट मैच, वो भी आपको लगा नहीं कि न्यूजीलैंड से आप हार जाएंगे। आपने एक अच्छा टॉस जीता, आपने एक अच्छा टॉस जीता, उसके बावजूद जैसे देखिए इंग्लैंड से भी आप हारे थे चेन्नई में, बट वहां पे इंग्लैंड ने एक अच्छा टॉस जीत के पहले बल्लेबाजी करी थी, यहां पे रहाणे ने टॉस जीता, ठीक है 345 जो एक वक्त पे मुश्किल लग रहे थे आपके, जब 145 पे आप पांच चार हो गए थे,
नहीं नहीं, आपने तो बैटिंग की ही नहीं है। ए, ए पहली इनिंग में आपको श्रेयस और जडेजा ने बचा लिया, दूसरी में आपको श्रेयस और साहा ने बचा लिया और टू एंड एक्सटेंट अश्विन ने बचा दिया।
बिल्कुल बिल्कुल आप दूसरी इनिंग में आप इक्यावन पे पांच हो गए थे,
आपके पुजारा और रहाणे दो बल्लेबाज ऐसे जो इतने बड़े मतलब दिग्गज हैं, उनकी अब जगह को लेकर सवाल है।
आप मुझे दोनों ये बताइए कि आठ ओवर जहां धड़ाधड़ धड़ाधड़ विकेट गिर रहे हैं, आठ ओवर की आखिरी जोड़ी कैसे बचा लेगी? हम एक विकेट आठ ओवर में क्यों नहीं निकाल पाए?
दरअसल अजाज पटेल ने जो बैटिंग की है, मैं देख रहा था, वो इतना कॉपी बुक आगे आके खेल रहे थे, ऐसा लग रहा था कि टॉप ऑर्डर बैट्समैन खेल रहा है। आमतौर पर टेल एंडर जो होता है, बात ये नहीं होती है कि यही अगर डिफरेंट मैच नेट में खेल रहे होते तो ये बीट भी नहीं होते, लेकिन ये टेस्ट मैच था, आधा घंटा बैटिंग करनी थी और आमतौर पर 99% बड़े से बड़ा प्रेशर में आउट हो जाता है।
हम्म बिल्कुल, यस, जी जी जी।
आई थिंक अब फिर पीछे मुड़ के देखें, विकेट चलो आप इक्वेशन से निकाल दें, बिकॉज विकेट जो थी वो तो थी। मुझे लगता है चूंकि वो सेकंड न्यू बॉल था, बॉल हार्ड था, हार्ड बॉल टर्न नहीं होगा लेकिन हार्ड बॉल में थोड़ा बाउंस मिलता है जी, शायद
जो अक्षर पटेल की आप या जो बाउंस मिलके बीट भी हुए थे सब लोग।
हाँ, शायद इंडिया के स्पिनर्स जो लास्ट में थोड़ा बॉल को स्लो फेंकते इन दी एयर, क्योंकि पुश कर रहे थे, पुश आप इसलिए सारा दिन पुश करते रहे क्योंकि बॉल पुराना हो चुका था और पुश करना पड़ता है, स्लो विकेट है, पुश करोगे पुश करोगे पुश।
हम्म
एंड में मुझे लगा कि बीच में ना शायद वो पुश करने की बजाय थोड़ा ऊपर छोड़ते। एक बॉल उन्होंने ऊपर छोड़ा अश्विन ने जो पैड पे लगा, हालांकि इन्होंने लिया बट वो लेग स्टंप पे पिच हो गया था।
उछालने जो उन्होंने डाली भी थी
थोड़ा ऊपर फेंकने से क्या होता है, एक तो क्या होता है बैट्समैन एक पेस से यूज टू हो जाता है, बैट्समैन को पता है बॉल टर्न होना नहीं है, मुझे सिर्फ नीचे वाली बॉल देखनी है कि नीचे ना रह जाए, तो वो आगे खेली जा रहा है, खेली जा रहा है, उसका बैट आ रहा है। लेकिन अब स्लो फेंकते हैं आप, एक तो थोड़ा टॉस करेंगे आप, और आमतौर पर कहते हैं कि एक स्पिनर का बॉल कहां से आना चाहिए, जब आप बैटिंग करते हो तो आपकी आंख के ऊपर से जो बॉल आए, जब आप ऐसे फेंकते हैं,
ओ
तो आपका,
जब आप टॉस अप करेंगे तो आपके जो आप आपको सिर नहीं हिलाना है ना आपको बैटिंग करते हुए, आपका सिर जितना स्टिल होगा, और जब आपको बॉल ऐसे देखना पड़े, इसका मतलब है कि तो टॉस करते उससे थोड़ा बॉल स्लो होता, थोड़ा बॉल स्लो होगा तो बॉल थोड़ा टर्न भी ज्यादा होगा, तो आप उसमें सिर्फ बल्ला अड़ाने से नहीं काम चलेगा, आपको बॉल के ऊपर जाना पड़ेगा।
हाँ ओके, तो उससे हिलाना पड़ रहा है आप।
पता चला नहीं गए, इधर उधर कैच हो गया। खैर ये इंसिडेंटल्स हैं, ये इफ्स एंड बट्स हैं, इफ्स एंड बट्स की कोई मतलब सीमा नहीं होती।
और
हम्म हम्म।
इंडिया जीत गया होता तो हम कहते हैं कि क्या बात है, मैच ड्रॉ हो गया।
नहीं, जीत जीत ही गए थे अब तो भाई आखिरी विकेट रह गया।
नहीं, लेकिन आपके रिकॉर्ड बुक में लिखा गया है
रिजल्ट
ओ <laughs> हाँ,
ड्रॉ, आपके रिकॉर्ड बुक में टेस्ट चैंपियनशिप के पॉइंट कट गए हैं, आपको 12 पॉइंट नहीं मिले, आई थिंक 4 मिले इंडिया को, तो 8 पॉइंट का नुकसान हो गया वहां पर भी।
चार
कल को वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप जब आपकी रेस होगी, क्योंकि ये होम सीरीज है, होम सीरीज में ही आपको मैक्सिमम पॉइंट मिलने हैं, और जो भी इंडिया आता है वो तो 2-0 3-0 जितने मैच हार के जाता है। अब यू गो टू बॉम्बे, और अब बॉम्बे ये गिवन नहीं है कि इंडिया ही जीतेगा, भले ही विराट कोहली वापस आ रहे हैं, बट न्यूजीलैंड ने ये दिखा दिया आपको, हम वो न्यूजीलैंड नहीं है जो अच्छी क्रिकेट खेलते हैं, हम वो न्यूजीलैंड नहीं है जो इंडिया को परेशान करते हैं।
जा
भाई हम दुनिया की नंबर 1 टेस्ट टीम है।
हम्म हम्म
अगर सऊदी और सऊदी और जेमिसन अगर यहां पे विकेटें ले रहे हैं, देयर इज अ पॉसिबिलिटी कि मुंबई में वो नील वैगनर को भी खिलाएं, वहां पे बाउंस भी होगा।
कागजों पे नहीं है आजकल। और ये
वो आप, आपके बैट्समैन तो यहां पे भी उन्होंने ढा दिए थे,
नहीं, मुंबई की तो विकेट का भी आपको देखना, मिट्टी, लाल मिट्टी,
लाल मिट्टी है नहीं वहां पे, वहां पे लेकिन बाउंस ज्यादा रहता है, फास्ट बॉलर का बॉल हिलता भी ज्यादा है।
बट आपके वहां लेफ्ट आर्म स्पिनर्स भी आपके, they will also come into play.
आ, हाँ, स्पिनर्स के लिए है क्योंकि थोड़ा बॉल घूमेगा भी, बट सवाल तो आपकी बैटिंग पे भी ना, आपकी बैटिंग तो कमजोरी है ना आपकी, आप घर पे खेल रहे हैं,
बिल्कुल मैं वही बोल रहा हूं कि
हम्म
और आ, मुझे लगता है कि इस टेस्ट मैच की 11 में भी विराट आएंगे तो शायद आप में you know वो आ जाए।
और देखिए ये फैक्ट है, एक बार विराट कोहली से भी ये सवाल पूछा था, उन्होंने हंस के इस बात को टाल दिया था, मे बी थोड़ा ये तो पता नहीं डिसरिस्पेक्टफुली तो नहीं बोल सकता उनका, क्योंकि उनको थोड़ा अजीब सा लगा था। उनसे पूछा था कि यार आपको जो मैचेस जीत रहे हैं आप, वो अपनी गेंदबाजी से जीत रहे हैं या फिर आप अपनी lower middle lower middle order की बैटिंग से जीत रहे हैं, जो एक फैक्ट है।
पिछले 12-13 महीने में तो आपका लोअर मिडिल ऑर्डर ही रन बनाता है और वही विकेटें लेता है।
रोहित शर्मा जो है, ठीक है, रोहित शर्मा ने कुछ अच्छी पारियां खेली हैं, बट बट अगर आप देखें कंसिस्टेंटली आपके जो रन आते हैं वो लोअर मिडिल ऑर्डर से आ रहे हैं या लोअर ऑर्डर से आ रहे हैं और आपके गेंदबाज अच्छी गेंदबाजी कर देते हैं, उनमें काबिलियत है कि वो 20 विकेटें ले लेते हैं।
द ओनली बैट्समैन
तो ये इसीलिए आपको आगे चलते हुए ये भी देखना होगा कि भाई आप अपनी जो टेस्ट क्रिकेट है, अगर आप हम टी ट्वेंटीज की बात कर रहे हैं, आप एक वर्ल्ड कप हार कर आए, आपने कहा कि जी थोड़ा रिवैम्प करना पड़ेगा, थोड़ा टीम में चेंजेस करने पड़ेंगे, ओवरऑल कर सकते हैं, पूरा तो खैर नहीं होगा, तो आपको टेस्ट क्रिकेट को भी आगे देखना है कि क्या आप तैयार हैं कि अजिंक्य रहाणे के बियॉन्ड आप सोच सकते हैं, क्या आप तैयार हैं कि अब रिद्धिमान साहा के बियॉन्ड सोच लें, या फिर चेतेश्वर पुजारा, आपने श्रेयस अय्यर को लेकर आए, श्रेयस अय्यर,
ईशांत शर्मा का नाम भूल गए आप।
ईशांत शर्मा का, बिल्कुल
<laughs> मुझे लगता है ईशांत शर्मा शायद अपना लास्ट टेस्ट मैच खेल गए हैं। हो ना हो रिद्धिमान साहा उन्होंने बैटिंग बहुत तगड़ी की है बट आई थिंक हो सकता है उनका भी।
ओ
रहाणे और पुजारा का लास्ट टेस्ट तो पता नहीं लेकिन इन दोनों में से एक का मुझे लगता है लास्ट सीरीज़ तो हो जाएगी लास्ट सीरीज़ हो जाएगी।
हम्म जाना पड़ेगा। मैं एक एक सवाल और आप दोनों से पूछना चाहता हूँ और इसलिए क्योंकि हम लोग सब आपस में बात कर रहे थे कल। 284 284 क्यों था?
आप कह रहे पहले डिक्लेयर कर देते।
नहीं नहीं मुझे नहीं पता मैं आपसे पूछ रहा हूँ। हम हम ये सवाल हमारे सबके मन में आया कि भाई 284 ही क्यों?
नहीं, ये सवाल आया। हाइंड साइड में बहुत लोगों ने ये पूछा है। नहीं वो तो 287 भी हो सकते थे 281
नहीं, बट
हाँ 300 भी हो सकते थे।
भी हो सकते थे।
मैं बोल रहा हूं दो सौ चौरासी अगर आपने बनाए 284, अब ऐसा, अब वही जो आपने बोला लग्जरी ऑफ हाइंडसाइट, वो है अब हमारे पास, आप थोड़ा तेज खेल सकते थे, मेरा बस ये है। बाकी आप
देखो पहले कल ना आप फंसे हुए थे।
ठीक है, आप इक्यावन पे पांच हो गए थे, बट आपने रिकवरी कर ली थी,
आप पहले फंसे हुए थे हो सकता है आपने हो सकता है तेज जो हम कह रहे हैं ना राहुल वो पंद्रह रन फ़र्क पड़ता ज़्यादा नहीं।
आपको ओवर ज्यादा मिल जाता
ये विकेट ऐसी है नहीं है लेकिन जहाँ पे आप खड़का के खेल लो।
अच्छा मुझे मुझे ये बताइए।
But at the same time by that logic फिर आपको 284 भी नहीं चाहिए थे।
वहां से जीत के लिए। हाँ
लेकिन आप एक बात भूल रहे हैं जब आज आप लंच ब्रेक पे वो गए हैं उनको सिर्फ़ 203 या चार रन रह गए थे। और आप उसको अपनी टीम की तरफ़ से सोचे अगर आप एक टेस्ट मैच के आखिरी दिन जाते हैं नौ विकेटें आपके हाथ में और 203 चार दो सेशन में बनाने हैं तो आप ये सोचते हो यार सवा तीन ही तो बनाना है बना देंगे।
दो सौ पांच, हम्म,
बन जाते हैं।
आपने बनाए।
और नौ विकेटें हाथ में है,
तो दो सौ चौरासी ही क्यों में सईद भाई दो ओवर तीन ओवर चार ओवर का फ़र्क पड़ जाता। ये बीस ओवर का फ़र्क नहीं पड़ता। आप ये कर सकते थे दो सौ चौरासी की बजाय जैसे राहुल ने कहा दो सौ चौरासी चार ओवर पहले बना लेते या आप
ढाई सौ।
आपको कल आठ ओवर मिल जाते।
हाँ ये हो सकता है।
मैं मैं वो बोल रहा हूं, अजिंक्य रहाणे से आई थिंक ये बात पूछी भी रहाणे, बट उन, उन्होंने भी सही बात बोली, उन्होंने कहा यार नब्बे हमें आज मिले हैं, चार हमें नाइन्टी फाइव, पिचानवे ओवर में
एक्चुअली अगर आपने छियानवे ओवरों में अगर आउट नहीं कर पाए तो मतलब सौ में भी मतलब अब ठीक है अब हम कह रहे हैं एक विकेट रह गया था एक विकेट रह गया था बट वो एक आइए सर वो एक विकेट तो नौ ओवर खेल गया ना
यही है।
हाँ
बावन बॉलें खेल गए वो।
अरे वाह यार, thank you.
आठ नौ ओवर खेल गया।
भाई उस स्टेज पे तो ये लग रहा था जब मैं आपके स्टूडियो में आया हूँ जब नौवीं विकेट थैंक यू यार जब नौवीं विकेट गिरी है अच्छा वो कॉफ़ी नहीं आई दोपहर वाली जो मीशा ने दी थी?
हम्म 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 thank you.
चलो कोई बात नहीं। तो उस वक्त तो ऐसा लग रहा था कि यार ऊपर वाले ने क्या टेस्ट मैच बनाया?
पानी पिला दो यार प्लीज़।
वाह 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 वाह।
बट टेस्ट मैच अच्छा हुआ है।
हाँ, टेस्ट मैच याद रहेगा लोगों को, याद रहेगा।
अगर आप जीत जाते ना टेस्ट मैच ये, क्योंकि आपने पहले भी ऐसे टेस्ट मैचेस जीते हुए हैं।
आई थिंक न्यूजीलैंड के लिए भी ये टेस्ट मैच बहुत अमेजिंग टेस्ट मैच रहा है।
बिल्कुल उनके लिए जो हमने शुरू में बोला ना, हमें
I think it it is like Sydney में जो ब्रिज आपने जो सिडनी में आपने ड्रॉ कराया और फिर आप ब्रिस्बेन में जाके जीते, उनके लिए वो चीज है।
इंडिया ने किया, सिडनी में इंडिया
अब पता नहीं, आप I don't know, मैं अब आँख बंद करके जो हम लगा देते हैं कि ये बॉम्बे टेस्ट मैच में न्यूजीलैंड को, हाँ यस,
नहीं, अब आप लाइसेंस भी दे रहे हैं बाय द वे, विकेटें कैसी बननी है, आप इस बात का भी लाइसेंस दे रहे हैं कि भाई हमें विकेटें कैसी चाहिए। जो लोग हमें बोलते हैं कि यार विकेटें खराब बना देते हो,
टर्निंग ट्रैक पे चेन्नई का जो दूसरा मैच था, अगर रोहित शर्मा ने वो ना रन बनाए होते आप वो भी हार गए थे।
हम्म बिल्कुल 159 60,
पहले टेस्ट मैच में वो ऑब्वियसली इंग्लैंड बैटेड जब कंडीशंस वर द बेस्ट, सवा दो दिन उन्होंने आपसे बॉल डलवाया।
हाँ
उसके बाद जब आप बैटिंग करने आए हो तो विकेट में कोबरा नहीं आया था, वो फिर भी ठीक थी wicket. So my point is कि जब आप कहते हैं कि
पानी
थैंक यू.
गड्ढा बना दो, गड्ढे में आपकी बैटिंग ने भी रन नहीं बनाए हैं।
गड्ढे, बात वही आ जाती है। मैं इसीलिए बोल रहा हूं कि अब आपको भी
आप मुंबई की टिपिकल वानखेड़े स्टेडियम वाली विकेट भी दे दो, जहाँ पर हमेशा टेस्ट मैच के सुबह पहले एक दो घंटे, बिकॉज वो अरेबियन सी से जो बिल्कुल साथ ही है समंदर, मतलब कहते हैं सो गोज द टेल के संदीप पाटिल छक्का मारते थे, समंदर में गिरता था। खैर मैंने उनसे पूछा, ऐसा हुआ नहीं, बट है क्या वो ए, एक एक सड़क है और वो जो सुबह सुबह मॉर्निंग ब्रीज है, तो वो ह्यूमिडिटी के कारण सुबह बॉल हिलता भी है और फास्ट बॉलर का बॉल चढ़ता भी है।
हाँ हाँ हाँ, बिल्कुल, हाँ जी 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 जी।
फिर स्पिनर बॉल करेगा उसको बाउंस मिलता है, वहाँ पे बैट्समैनों को शॉट्स मिलती हैं, लाल मट्टी यूज होती है, बॉल थोड़ा अच्छा आता भी है। नहीं बट अब राहुल, अब आप को यह भी देखना होगा कि आपकी बैटिंग का क्या होगा। विराट कोहली आ रहे हैं, विराट आ रहे हैं, लेकिन Virat would also be mindful of the fact कि यार लोग मेरे से एक सौ एक्सपेक्ट कर रहे हैं भाई, दो साल से,
दो
कितना वक्त हो गया आपने
दो साल
साल हो गए,
बताया था?
से।
दो साल।
तो विराट भी तो, विराट भी तो ये सोच के आ रहे हैं ना यार कि मेरे को भी एक, क्यों वो चाहेंगे कि गड्ढे पे खेले, क्यों वो चाहेंगे गड्ढे पे खेले।
22 नवंबर, बात वही हो गई ना। आप जब विदेश
बट न्यूजीलैंड ने अच्छी क्रिकेट खेली है, मतलब आई एम वेरी इंप्रेस यार न्यूजीलैंड ने जो
न्यूजीलैंड पाँचों दिन टेस्ट मैच से बाहर नहीं था, न्यूजीलैंड पाँचों दिन देखिए टेस्ट मैच से बाहर नहीं
नहीं था, नहीं था।
नहीं तो क्या आज भी उम्मीद थी आपको?
था,
आप कह रहे हैं राहुल के बाहर नहीं थे तो।
अरे पहले सेशन में उनका कोई आउट ही नहीं हुआ, नाइट वॉचमैन आउट नहीं हुआ।
नौ विकेटें थी उनके हाथ में, सिर्फ दो सेशन उनको झेलने थे और ये भी पता था कि बैड लाइट होगी तो उनको हो सकता है पूरा आज का दिन मिले ही ना उनको मैच बचाने के लिए, उनको हो सकता है जल्दी रैप अप कर देंगे मैचेस। नौ विकेटें उनके हाथ में थी।
हम्म।
अगर उन्होंने एक सेशन, जो मुझे लगता है, मैं मानता हूं कि न्यूजीलैंड, हम इंडिया की थोड़ा ये देख रहे हैं कि इंडिया तो मैच में आया है वापस मेरे हिसाब से, न्यूजीलैंड मैच में था आज। अगर उन्होंने जो दूसरा सेशन है, मे बी पहला सेशन भी, चलिए पहला सेशन उनका एक नाइट वॉचमैन आता है रात में, क्योंकि केन विलियमसन ने कहा भाई मेरी विकेट कीमती है, तो एक नीचे से उन्होंने नंबर दस को उठा के बोला कि आप बैट कर लीजिए, जो ठीक ठाक बैटिंग कर लेते हैं, वो छत्तीस रन बना के चले गए आज। उसके बाद जब सेकंड सेशन होता है आपका, मुझे लगता है अगर थोड़ा सा ना उन्होंने न्यूजीलैंड ने थोड़े से रन और निकाल दिए होते, सिंगल डबल और ले लिए होते, जो उनका लंच पे स्कोर था, लंच टी पे याद है आपको जब वो टी पे गए क्या स्कोर था?
सात चार आउट थे।
चार आउट कितने पे?
एक सौ तैतीस चौंतीस पे।
133 34 पे। मैं बोल रहा हूं कि अगर उनके सौ डेढ़ सौ भी होते, जो मैं ये नहीं बोल रहा हूं रिस्क लेके बाउंड्री मारी, आप सिंगल डबल भी निकाले होते उन्होंने, क्या होता है कभी कभार बैट्समैन जब अपने शेल में चला जाता है ना, आज तो चलिए टुवर्ड्स the end उनको मैच बचाना ही था, वो इंडिया फुल डालता रहा, वो भी
तो आज बचाने के लिए खेल रहे थे बेसिकली,
बाद में।
नहीं, वो तो बचाने के लिए ही खेल रहे थे।
उन शुरू में शुरू में आपकी अप्रोच ये रहती है कि यार पहले हम गेम को देख लें जा किस तरफ रहा है, उसके बाद डिसाइड करेंगे। अगर उनको ये होता कि भाई आठ विकेटें हैं हमारे पास, आखिरी सेशन में उनको तीस ओवर में अगर उनको सौ रन चाहिए तो तब वो चले जाते जीत के लिए, बट बट वो सिचुएशन नहीं आई।
तो फिर जीतने के जीतने के लिए खेलते हो,
इंडिया ये मानना चाहेगा कि उनके साथ, अब ये तो नहीं बोल सकता डकैती हो गई जीत की, <laughs> बट न्यूजीलैंड इस ड्रॉ में भी अपनी जीत देख रहा होगा आज कि हमने इंडिया में जाके एक ऐसा टेस्ट मैच जिसमें सबने सोच लिया था भाई इंडिया जीत गया है।
बचा लिया, बचा लिया।
श्रेयस अय्यर अगर आज डेब्यू पे उनकी एक सेंचुरी लगी है, दूसरी इनिंग्स में उन्होंने हाफ सेंचुरी मारी है, जितने वो खुश होंगे, रचिन रविंद्रा वो भी डेब्यू पे थे, वो भी उतने ही खुश होंगे, हालांकि उनके रन सिर्फ मेरे ख्याल से अट्ठारह है, बट वो मैच सेविंग जो पारी होती है, मैच विनिंग पारियों को तो याद रखते हैं, बट मैच सेविंग इनिंग्स भी जो है, आज भी हनुमा विहारी का हम बोलते हैं ना, एक टांग पे उन्होंने टेस्ट मैच बचा लिया था, अश्विन ने वो पूरी मतलब उनकी पीठ लाल हो गई थी उसके बावजूद उन्होंने, तो ये भी उनकी यादगार रहेगी इनिंग्स।
हाँ नहीं, अठारह सा अठारह ज़्यादा है, अठारह ज़्यादा वो भी याद रहती, वो भी याद है बिल्कुल। अब अगर आप लोग इजाज़त दें तो थोड़ा सा हट के कुछ बात कर लें, क्योंकि आज
हाँ हाँ,
बिल्कुल सर, बिल्कुल।
दोस्तों आज विक्रांत जी से तो विक्रांत भाई की बहुत सारे किस्से कहानी हम और इन्हें लाने का मकसद यहाँ पर अड्डे पर यही होता है कि आप आएँ तो कुछ अपने एक्सपीरियंस सुनाएं, कुछ अच्छी बातें बताएं।
आप तैयार हो जाइए अब टोक्यो।
तो, तो आज आज मौका मिला, आज हमारे साथ राहुल है।
टोक्यो?
टोक्यो, टोक्यो का आपने जिक्र कर दिया।
अरे टोक्यो
और राहुल जब वहाँ पर थे, ओलंपिक्स कवर कर रहे थे, तो विक्रांत भाई और हम दोनों यहाँ होते थे स्टूडियो में।
आप लोग,
आज तक के आज तक के स्टूडियो से हम हैरान रह जाते थे और हमें गर्व होता था दोस्तों, आज तक पर कौन सा ऐसा पदक विजेता नहीं था जिसका इंटरव्यू नहीं आता था। सबसे पहले खटाक से कैसे <laughs> वो सारा क्रेडिट हमारे राहुल का था।
अरे देखिए मैं नहीं नहीं मैं उसमें ऐसी बात नहीं है कि सारा क्रेडिट, बट उसमें यह था कि देखिए मैं जब वहां था मुझे बहुत लोगों ने कहा कि यार आपने अच्छा काम किया, आप अच्छा काम कर रहे हो। इनफैक्ट यहाँ पे भी आपने भी कहा, मेरी टीम में जो हम और लोग हैं उन्होंने, बट बात ये होती है कि मुझे अच्छा काम मेरा दिखाया गया है, मैंने जो अच्छा काम, मैंने जो मैंने काम किया है, जो मेरा जिस काम को मैं करने के लिए गया था मैंने वो काम किया, बाकी मुझे अच्छा आप लोगों ने दिखाया यहाँ पे बहुत सारे हैं, एज सिंपल एज that. और बाकी ये है कि
कैसे करते थे तो बताइए भाई वहाँ। एक सेकंड राहुल, देखो आप अकेले तो जर्नलिस्ट थे नहीं वहाँ, सभी थे, सारे न्यूज़पेपर थे, सारे न्यूज़ चैनल्स थे, नेशनल मीडिया नहीं इंटरनेशनल मीडिया था, सब था।
वहां थोड़ा स्ट्रगल था जी,
सबसे पहले हमारे पास कैसे आता था भाई?
वही क्या बोलूं मैं, किस्मत की बात होती थी, you are at the right place
Don't be don't be
Aladdin का Aladdin
at the right time.
so humble don't be so humble
का चिराग था इनका।
नहीं नहीं, मैं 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 देखिए मैं बताता हूँ, मैं सबसे पहला दिन क्या हुआ था, मीराबाई चानू का इंटरव्यू था 24 तारीख को।
बता दो यार हमें। हम्म।
मैं यहाँ से बोल के, श्वेता जी हैं, श्वेता उनको भी मैंने बोला था यहाँ पे, आई थिंक एक डेढ़ महीने आपको भी बोला था, सबको बोला था। मैंने कहा आपका 24 तारीख को ऑफिशियल, वैसे गेम्स 23 तारीख को शुरू हो गए थे, बट उस दिन ओपनिंग सेरेमनी थी, ये थी, तो मैंने उनको भी कहा था, मैंने कहा 24 तारीख पहला दिन आप लोगों का एक मेडल आएगा और वो मोस्ट लाइकली सिल्वर आएगा।
पहला दिन था वो।
पर उस दिन क्या था, शूटिंग कॉम्पिटिशन्स भी बहुत सारे थे उसी दिन, जिसमें से आपके सौरभ चौधरी, मनु भाकर, बड़े बड़े, मतलब राइफल और पिस्टल में 10 मीटर में इंडिया जब भी बाहर compete करता है वर्ल्ड कप्स, वर्ल्ड चैंपियनशिप, वहां पे आपके ऐसा होता है गोल्ड से नीचे तो बात ही नहीं, अगर गोल्ड सिल्वर आ गया तो मतलब आप शायद से हार गए। वहां पे ऑप्शन था कि मैं वहां जाऊं या वहां जाऊं,
अरे यार ये बड़ा चैलेंज है ना। ओ हो हो।
मैं वहां जाऊं या वहां। मैंने सोचा, डिसाइड किया, मैंने आपसे ही बोला, आपने बोला कि भाई आपको क्या, मैंने कहा कि मेरे को लगता है मुझे वहां जाना चाहिए मीराबाई चानू का।
हम्म। जाओ।
तो वहां पे मैं पहुंचता हूं, तो वहां पे क्या होता है, अब दुनिया की मीडिया है वहां पे, तो एक मिक्स जोन होता है जहां पे एथलीट कंपीट करने के बाद आते हैं, वहां पे फिर मीडिया को इंटरेक्ट कर सकते हैं, उनसे बात कर सकते हैं।
हम्म हम्म।
तो उसके लिए
नहीं वो इंटरेक्ट कर सकते हैं मतलब उनकी पीसी होती है तब आप सवाल से कर सकते हैं।
नहीं, उसमें मिक्स जोन होता है, एट, हाँ एथलीट आएगा और चलते रहेंगे, ठीक है, ठीक है, जैसे हाँ
मिक्स जोन वाला ऐसे बैठे हैं आप, खड़े हैं, आप बात कर सकते हैं, आप जिसका इंटरेस्ट हो वो बात कर सकते
ओह।
सारे आएंगे, वो
हैं, बट वो इंटरव्यू नहीं, मीडिया का इंटरव्यू नहीं,
अच्छा इंटरव्यू नहीं तो फिर क्या मतलब इसका?
वो नहीं। तो मैं वहां,
बातचीत कर सकते हैं आप। अखबार वालों को एडवांटेज हो जाता है।
तो देखिए मैं वहां पे, तो मैं देखिए वहां पहुंचता हूं, तो वहां पे एक पेपर था जिसमें लोगों के नाम लिखे हुए थे इंटरनेशनल मीडिया ऑर्गेनाइजेशन से भी, मेरा फलाना नाम है, वो मिक्स जोन के लिए भी क्योंकि लिमिटेड सीट्स थी वहां पे।
ओह अच्छा वो ओ हो हम्म। हम्म हम्म
तो मैं वहां पे पहुंचता हूँ, मेरे से पहले किसी और एक इंडियन का भी था, पर उनका भी वेटिंग में डाल रखा था कि भाई अगर कोई ऊपर से छोड़ के चला जाता तो आपको अंदर डाल देंगे।
हम्म
तो मैं उनके पास गया जो वहां पे ऑर्गेनाइजर थे, मैंने कहा यार ये आपने क्या कर रखा है, इंडिया की एक एथलीट वहां पे कंपीट कर रही है, वो एक मेडल जीतने वाली है, ठीक है, अभी उसका इवेंट शुरू भी नहीं हुआ है।
हम्म हम्म हम्म
मैंने कहा वो एक इवेंट जीतने वाली है और आप इंडियन मीडिया को नाम तक नहीं रखने दे रहे हो, वहां पे वेटिंग लिस्ट में डाल रखा है।
हम्म, क्या?
तो उसको भी थोड़ा लगा यार ये बड़ा मतलब श्योर हो रखा है कि यार मिलेगा ही मिलेगा इनको।
हम्म हम्म हम्म,
तो फिर इवेंचुअली क्या हुआ, मेरा नाम उन्होंने डाला, मेरा और जो इंडियन मीडिया, तो वहां पे फिर उसके बाद मैं वहां गया।
हाँ क्या बात है क्या बात है very good very good very
फॉर्चुनेटली उनके साथ थोड़ा पहले भी जान पहचान थी, उनके कोचेस, उनके लोग, तो वहां से एक बार फिर वही है कि एक बार शुरुआत हुई तो फिर एक बार आपका काम अच्छा हो जाता है ना, आपको अप्रिसिएशन मिल जाती है, लोग बोल देते हैं, तो फिर वो एक भूख होती है, एक नशा होता है। फिर तो मतलब रात दिन ऐसा होता था, इतने प्रोटोकॉल्स होते थे क्योंकि कोविड है, वो भी टोक्यो, इतनी जगह हमने गए होंगे, बट इतना डर कहीं नहीं लगा मुझे कि कब कौन क्या।
hmm yes
मैं वहां लैंड करता हूँ, पहुंचता हूँ अपने होटल, तो एनबीसी है नेशनल, वो जो एक वो होस्ट ब्रॉडकास्टर भी थे वहां पे, एक जर्नलिस्ट को वो बाहर चले गए अपने, वो
हाँ हाँ।
को वापस मुल्क भेज दिया गया था।
रेस्टोरेंट चले गए, उनको पुलिस आई
विदेश आई थिंक यूएस का जर्नलिस्ट थे।
जी, उनको उठाया
और
He was डिपोर्टेड
वहीं से, रेस्टोरेंट से उठाया सीधे एयरपोर्ट।
उन्होंने अब जीपीएस से ट्रैक हो गए कि ये इन्होंने क्वारंटीन जंप किया, बाहर गए, सड़क पे गए।
बिल्कुल, तो ऐसा था।
दैट्स ग्रेट. मैं कुछ बातें राहुल आपसे और पूछूँगा वहाँ के बारे में, लेकिन दोस्तों क्या हुआ, देखिए दो बातें हम यहाँ बता दें कि जब बच्चों, हमारे बच्चे अपने स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट जो बनना चाहते हैं तो इनको पकड़ लेते हैं हम।
हम्म हम्म।
आज आप भी आए हैं ना तो आपके आपके एक्सपीरियंस का भी उन्हें फ़ायदा मिलेगा।
अरे नहीं।
देखिए आपके कॉन्टैक्ट्स बहुत अच्छे होने चाहिए। राहुल ने कहा कि मैं पहले से जानता भी था मीराबाई चानू को, कुछ और कोचेज़ वगैरह को भी जानता था, तो ये कॉन्टैक्ट्स हैं जो आप बनाकर आपको रखने हैं, जो आपको फ्यूचर में आ, काम आएँगे। राहुल एक इंटरव्यू मुझे और बेहद शानदार लगा। ये पहुँच गए पीवी सिंधु के घर।
हैदराबाद।
हम्म।
अरे बाबा रे बाबा, बैडमिंटन खेलते हुए खटाखट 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 बातें हो रही हैं, ढेर सारे उसके घर में मेडल्स लगे हुए हैं, ये ल...
मेडल्स
सब ब्यूटीफुल इंटरव्यू, बहुत ही प्यारा था।
जी।
क्या हुआ भाई, कैसे किया ये बताइए हमारे बच्चों को,
ये इन्होंने कराया।
मैंने
कैसे हुआ था बताइए।
उससे पहले रवि दहिया के साथ जाके कुश्ती भी की।
क्या कराया आप
नहीं वो सब ठीक है, देखिए मैं जो अच्छा लगा वो बोल रहा हूँ, वो भी बता दूँगा।
नहीं, देखिए मैं बताता हूँ उसमें क्या हुआ था कि
कमाल था वो,
बस वो
रवि दहिया के ये
कमाल था।
जैवलिन फेंकना रह गया था।
ये रवि दहिया के पास भी गए इन्होंने जितने जब मेडलिस्ट आए सारे यहाँ पे, आपको याद होगा हमने 15 अगस्त को एक पूरा
हाँ, और आज तक पे सब थे,
सबके साथ।
सबके साथ इंटरव्यू किया।
एक एक मेडलिस्ट का इंटरव्यू था, और ये गर्व है, ये ये हम बहुत बहुत
अब स, अब ऐसा है इन्होंने इन्होंने क्या हुआ है
पीवी सिंधु को आइसक्रीम भी खिलाई हमने।
हाँ पीएम ने कहा था।
और जितने भी एथलीट्स के साथ इन्होंने किया सबके जो अपने अपने जो डिसिप्लिन है, अब करा इन्होंने कुछ नहीं है बेसिकली, रेसलिंग नहीं करी है कभी, कुश्ती पहले तो कभी नहीं की पर फिर भी करी, ठीक है। नीरज चोपड़ा के साथ कभी एथलेटिक्स में जैवलिन तो कभी नहीं किया बट फिर भी वहां गया।
जेवलिन तो आने
अब देखिए जो स्पोर्ट खुद खेला हुआ है ना, बैडमिंटन खेला हुआ है इसलिए वो और निखर कर आया बाहर।
बैडमिंटन खेल लेते थे आज तक के दफ्तर में। दोबारा खुलवाइए आप। हाँ।
हम लोग खेलते थे, मैंने भी खेला आपके साथ भाई,
हाँ
हाँ और क्या?
हम लोग खूब पीछे खेलते।
आप लोगों ने देखा होगा नीचे
हाँ वो
अरे हम भी खेलते, हम भी
सेवेंटी
नीचे की बात कर रहे हैं।
खेलते थे भाई, खूब खेला हमने।
बिल्कुल खूब जूते।
नहीं लेकिन वो इंटरव्यू बहुत प्यारा था। आप आप बताइए, क्योंकि आप आए तो मैंने आपसे कहा भी। और और अच्छा ओके,
वो इन्होंने ही लाइन अप किया था, क्योंकि मैं तो नहीं जानता था पीवी सिंधु को इतना, बट वो लाइन अप हुआ, गए एंड uh, उनके फादर से बड़ी वो मतलब very nice sporting family, father भी उनके अर्जुन अवार्डी हैं।
पूरा घर देख रहे थे आप, घर में घूम रहे थे आराम से, मुझे बड़ा अच्छा लग रहा था कि भैया ये क्या है यार, इतना कंफर्टेबल कैसे कोई रह सकता है।
ओह एक्चुअली सिंधु को मैंने कहा, मैंने कहा देखो ऐसा है जी, आपके लिए लेके आए आइसक्रीम, आइसक्रीम के एवज में एक बात करनी होगी हमें, रात का टाइम था उनके घर के
हाँ ओह एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड, शुरुआत ही हुई थी, दरवाजा खोलती कहा कि भाई मैं आपके लिए आइसक्रीम लेकर आया हूँ।
आइसक्रीम जी।
बट मेरे वो
वाह वाह,
तो ये
ये, ये तो जो लोग जो लोगों ने देखा, चलिए ये तो वो है, बट जो लोगों ने नहीं देखा था, आप मुझे बता रहे थे कि आइसक्रीम खाने से पहले उन्होंने मना किया।
आइसक्रीम नहीं, उन्होंने मना नहीं किया था, ब्रांड उनका अपना था।
हाँ जी, ब्रांड है ना,
नहीं मतलब वो मैंने जब आइसक्रीम की बात की तो उन्होंने वो जो उन, वो, वो,
अच्छा, ब्रांड का नाम मत लीजिएगा आप,
स्पॉन्सर
वो उनके वो थे वो, वो, वो उनका मतलब उनका वो she is a brand ambassador of that.
जो उनको स्पॉन्सर करता है एक पर्टिकुलर brand, brand
तो उन्होंने कहा इंसिडेंटली मेरे घर में पड़ी हुई है, तो मैंने कहा खिलाऊँगा, उन्होंने कहा खिलाना मत बिकॉज वो भाई फिटनेस।
आइसक्रीम। <laughs> अच्छा, हाँ
स्ट्रेटजी।
फिर मैंने कहा बाहर खेलना है बैडमिंटन, तो हमने, अ, थोड़ी देर खेला, उन्होंने मेरी तारीफ भी की बाय द वे बैडमिंटन की, उन्होंने कहा कि और, अ, काफी, अ,
हाँ। अरे तो इत, इत, हाँ हाँ अरे पता है मुझे। <laughs> नहीं, वो वो तारीफ हमने भी इसलिए की क्योंकि राहुल पूरे इंटरव्यू के दौरान शटल को गिरने नहीं दिया, आराम से रिलैक्स बात करते करते खटाखट खटाखट खटाखट।
नहीं, बैडमिंटन तो अच्छा खेल लेते हैं,
So that was a beautiful interview, बहुत ही <laughs>
तो इसीलिए वो आपने तारीफ करी ना उस इंटरव्यू की, तो मैंने बोला जो स्पोर्ट खुद खेला हुआ है तो वो और निखर कर आएगा। अब आप क्रिकेटर से इंटरव्यू करवाएँगे इनका तो बोलेंगे यार वो तो जबर, हाँ, तो फिर तो ये है कि वो और अच्छा होता है, इसीलिए क्योंकि स्पोर्ट खुद खेला हुआ है।
सही बात है, तो घुस, घुसेड़ ही देता हूं मैं भी, घुसा देता हूं, सही बात है,
अब मैं आपसे, अब हम किसी पॉलिटिशियन का इंटरव्यू लेंगे और आप लेंगे तो उसमें तो जमीन और आसमान का डिफरेंस होगा ना।
ऑब्वियसली, ऑब्वियसली नहीं, but by the way let me, ये अब मैं दो बार ऐसे एपिसोड्स हो गए हैं, आपको एक बात बता दूं,
इंदौर आपने बताया भी था हमें।
नहीं आज तक पे हमने क्रिकेट शुरू की 2003 में और बहुत बड़ा बुलेटिन हुआ, एक राइवल चैनल आए,
हम्म,
राइवल चैनल के स्पोर्ट्स एंकर कौन थे? मिस्टर sayeed ansari.
बिल्कुल,
तो ऐसा नहीं है कि लोगों को, मतलब मैं बता दूँ, ये नहीं कि आज तक पे तो चलो बड़े साल से आप देख ही रहे हैं इनको क्रिकेट के शोज करते हुए, बट ये इन्होंने एज क्रिकेट एंकर कई साल एक बहुत बड़े चैनल में वक्त बिताया है।
हाँ हाँ बिल्कुल सही बात है।
साढ़े सात बजे पतंगे दोनों आपस में लड़ती होती थी,
लड़ती थी हाँ।
हाँ
कभी हमारी कटती थी कभी इनकी कटती थी, तो ऐसा नहीं है।
नहीं, और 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 मैं मैं बहुत बड़ा राहुल, अ, विक्रांत भाई का फैन भी हूँ।
तो ही अरे
और पता है हम लोग अल- हम साथ में मतलब न्यूज़ चैनल्स में काम ज़रूर करते थे अलग-अलग, लेकिन हम लोग मिले विदेश में।
ढाका
अच्छा,
<laughs> world,
airport,
अच्छा, ओ
world cup cover कर रहे थे हम। <laughs> अ, नहीं नहीं, हम स्टेडियम में मिले।
ढाका एयरपोर्ट और नहीं नहीं ढाका एयरपोर्ट पे पहले मिले थे हम।
कौन सा ग्यारह?
हाँ, पहले एयरपोर्ट मिले।
एयरपोर्ट पे हम आई थिंक जब इंडिया की टीम लैंड हुई, ये भी उस, हाँ ये भी पहले पहुँच गए होंगे, मैं भी पहुँच गया था।
2011,
तो इंडियन टीम के अराइवल के लिए हम लोग एयरपोर्ट पे ही मिले थे सबसे पहली बार।
वाह।
और, एक्चुअली uh, इन्होंने मेरे से उस तरह बात की जैसे बहुत पुराने कोई दोस्त होते हैं। I was, मैंने सुना था इनके बारे में, बहुत तारीफ सुनी हुई थी, ऐसा नहीं है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो इनके साथ काम करते थे और यहाँ पे भी काम करते थे।
नहीं सईद भाई का ये तो है,
मैंने तो किसी और चैनल में काम किया नहीं, लेकिन आज तक से भी लोग काफी, तो इन्होंने मुझे अभी भी याद है, टी शर्ट पहनी हुई थी, टी शर्ट पहनी हुई थी इन्होंने, जीन्स पहनी हुई थी, आई स्टिल रिमेंबर।
वाह, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात
कलर भी बता दीजिए।
कलर अब मुझे इतना, इतना मुझे याद नहीं है, बट इन्होंने टी शर्ट पहनी थी, I still remember, I look very fit.
है।
अच्छा, उस जमाने में मैं भी थोड़ा फिटनेस मेरी भी ठीक ठाक थी, वो अभी भी मैं नहीं हूं ना,
फिट वो अभी भी है,
नहीं नहीं, आप, आप सुपर डुपर फिट हैं, प्लीज क्या बात कर रहे हैं।
जैकेट पहन के आया, सुपर डुपर, सुपर डुपर ही चल रहा है बस।
अरे यार भैया, जब फील्ड में हम देखते हैं क्रिकेट, हम लोग खेलते हैं तो ऐसे हो जाते हैं।
तो इन्होंने एयरपोर्ट पे मुझे मिले और ये मतलब मैंने दूर से देख लिया था। अच्छा, मेरी थोड़ी नेचर थोड़ी मैं शाई था, तो मैं हिम्मत नहीं, हिम्मत नहीं कर पाया कि ये खुद आए मुझे याद है बाहर
इंट्रोवर्ट।
मैंने मैंने तारीफ की दोस्तों, वहां जाके भी राहुल, मैंने मैंने तारीफ की, मैंने भाई मैं आपका बड़ा फैन हूँ।
ये खुद आए, खुद आके इन्होंने कहा, सबसे पहले इन्होंने कहा कि अरे इन्होंने ऐसे, मैंने कहा यार,
<laughs>
तो वो दिन आज का। और फिर उसके बाद अगले साल फिर एक दिन न्यूज रूम में हम
नहीं सईद भाई की ये तो है, आप किसी से भी बात कर लीजिए, ये वेरी मतलब जो जो वार्मथ है ना आपके साथ, और ये मैं नहीं, मतलब मैं नहीं बोल रहा हूँ, ये आप किसी से भी पूछ लीजिए जो यहाँ पे हो, जैसे आपने एक्सपीरियंस बता दिया अपना।
नहीं, मुझे मुझे ये लगता है राहुल कि अगर आप किसी को पसंद करते हैं, किसी के फ़ैन हैं, तो आपको बोलने में शर्माना और झिझकना नहीं चाहिए। जैसे अब हम लोग न्यूज़ रूम में काम करते हैं, अब सारे फिल्म स्टार्स आते हैं हमारे पास, बहुत सारे पॉलिटिशियंस आते हैं, कुछ को आप पसंद करते हैं तो हमारे साथी लोग बोलते हैं कि अरे आप पहुंच जाते हैं किसी के पास भी और उसकी तारीफ कर देते हैं, नहीं करना चाहिए, आप जर्नलिस्ट हैं, आपको किसी की तारीफ नहीं करनी चाहिए।
जी
हमने कहा नहीं भाई, क्यों तारीफ नहीं करनी चाहिए, हम क्रिटिसाइज करने के लिए नहीं है, अगर हम किसी को पसंद करते हैं हम
सही बात है।
नहीं, और दूसरी बात यह है कि आ, हम लोग अगर जर्नलिस्ट हैं तो हम कोई सेलिब्रिटीज नहीं है, हम लोग आ,
तारीफ भी करेंगे। बिल्कुल नहीं भाई, हम आम आदमी हैं आपकी तरह।
आप लोग तो हो celebrities, don't be modest, come on.
हम वही हैं। Okay
और क्या, हाँ तो सही, आप तो सही तो बोल रहे यार, आप सेलिब्रिटीज हो।
बोले ओके।
नहीं नहीं, टू बी फेयर ऐसा नहीं है, लेकिन हो क्या जाता है कि लोग प्यार देते हैं, हमें लगता है है नहीं है।
नहीं नहीं, हमारे राहुल बहुत बड़े सेलिब्रिटी है भाई।
हम घर ये भी वही जाते हैं, घर मैं भी वही जाता हूँ, घर आप भी वही जाते हैं। जो एक्टर्स हैं, स्पोर्ट्समैन हैं, पॉलिटिशियंस हैं या सोशलाइट्स हैं, they have achieved a lot. हम नौकरियां कर रहे हैं, नो डाउट हमें मौका मिला।
नौकरी तो हर कोई कर रहा है। जो एक्टर,
देखिए इन्होंने टीवी उस टाइम पे किया जब कुर्सियां खाली थी, मैं टीवी में आया जब कुर्सी खाली थी। मैं आपको सच बताऊं, उस टाइम पे कंपटीशन नहीं था, कुर्सी पे बैठ गए, मौका मिलता रहा करते रहे, मौका मिलता रहा करते रहे, मौका मिलता रहा करते रहे।
क्या बात, क्या बात, वेरी ऑनेस्ट,
मैं सच बता रहा हूं,
मैं एक बात,
very very
आज की तारीख में
वही जो बात बोलते हैं ना, talent without opportunity is nothing.
very honest, very honest. नहीं नहीं यार,
Talent without, जो अपॉर्चुनिटी भी उसको मिलती है जो टैलेंटेड होता है।
राहुल, मैं उस दिन अर्पिता बैठी हुई थी यहाँ पे, यही बात हो रही थी, मेरे से तो बोला भी नहीं जाता था टीवी में यार, ना कपड़े पहनने का तरीका था, ना अपीयरेंस थी, ना आवाज थी, कुछ नहीं था। वो आपको जो अपॉर्चुनिटी किसी ने सोच के दी होगी, चलो क्रिकेट समझता है,
क्या बात।
अब आपके ना कपड़े आपके भी ऊपर निकल रहे हैं, जैकेट नीचे खींच लीजिए।
अब नहीं खींच सकते ना, अब वो जाने का वक्त है, एक और जगह, एक और दुकान पे टाइम दिया हुआ है।
नहीं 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 नहीं,
तो <laughs> तो हमें कहा कुछ नहीं आता था, बट जो अपॉर्चुनिटीज मिलती रही मिलती रही।
अच्छा छः छः बज गया, खत्म करना है, सॉरी।
और फिर क्या होता है, सबसे बड़ी बात क्या होती है, आज श्रेयस अय्यर को मौका मिला, सौ बना दिया, बिकॉज ऑफ द एक्सपोजर जो उनके पास ऑलरेडी है। तो हमें भी ऐसी मिला, आज आज विदेश जा रहे हैं, यहां जा रहे हैं वहां, तो आपको एक्सपोजर मिलता रहा, एक्सपोजर मिलता रहा।
मैं मैं मैं
आज तक में बैठ के यार बड़े बड़े कपिल देव, सौरव गांगुली, गावस्कर, हरभजन सिंह, सचिन तेंदुलकर, अजहरुद्दीन, सारे हमारे गेस्ट, तो आपका नाम तो हो ही जाता है ना।
सही बात नहीं, वो ठीक है।
सो वी, मैं सईद भाई का तो बिकॉज ये जनरल ज्यादा करते हैं, मैं अपनी बात अगर करूं अगर आप मुझे कहें कि जी मैं, मुझे लोग बड़ा पहचानते हैं, स्मॉल सेलिब्रिटी, तो I have become a small celebrity by association, not by my own means.
मैं, मैं, fair enough.
By association means एक तो इस ग्रुप के कारण,
नहीं नहीं, ये ना, मैं मैं इस बात को नहीं मानता।
नहीं
दूसरा नहीं, दूसरा बड़े बड़े, बहुत बड़े बड़े चेहरों के साथ, इतने बड़े बड़े क्रिकेटर्स के साथ बैठना, उनके साथ शो करना, तो आप उस एसोसिएशन से बनते हैं। ऐसे कोई तीर नहीं मार देते हैं हम लोग जर्नलिस्ट। हमें ये गलतफहमी होती है, मैं आपको बताऊं, इधर भी और उधर भी, हर जगह गलतफहमियों के हम शिकार हो जाते हैं। हमें लगता है, जैसे हमें क्रिकेट में लगता है मैं बोर्ड चलाता हूं, मैं टीम चलाता हूं, मैं कप्तान बदल सकता हूं।
नहीं नहीं, आप
कई जर्नलिस्ट को लगता, लगता होगा मैं सरकार चलाता हूं, मैं ये मिनिस्ट्री, ऐसा होता नहीं है, ऐसा होता नहीं है।
नहीं नहीं, मतलब ऐसे लोग हैं।
बिल्कुल होते हैं, बिल्कुल होते हैं,
मैं तो सुना जर्नलिस्ट आजकल ये भी बोल देते हैं कि मैं कप्तान बना सकता हूं, ऐसे भी जर्नलिस्ट हैं।
<laughs>
जो भी है, नहीं जो भी है, मैं सच बता रहा हूं आपको, आप गाली खाओगे लोगों से क्योंकि आप सोशल मीडिया है,
अच्छा सुनिए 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 रा, राहुल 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 राहुल
आप पब्लिक आई में रहेंगे तो दोनों तरफ
इट्स ओके, आप वो बोलिए जो आप बोलना चाहते हैं।
राहुल विक्रांत भाई सुन।
हाँ, चार बार सोचिए और फिर बोलिए, लेकिन बोलिए वही जो आपकी समझ है।
अच्छा सुनिए,
सामने वाले बंदे को यह लगना चाहिए इसका एजेंडा नहीं है। कई लोग हमें विराट के बारे में कहते हैं जी ये बायस्ड है। विराट कोहली की तारीफ जितनी आज तक पे, स्पोर्ट्स तक पे हुई है वो भी निकाल लीजिए।
सही बात है,
एक बात को लेकर लोग, मैं माय पॉइंट इज, लेकिन आप डरिए मत, आप सच बोलिए, और जब सामने वाले को पता चलेगा ना यार ये मेरे अगेंस्ट तो बोल रहा है बट इसका कोई पर्सनल एजेंडा नहीं है, वो आपकी इज्जत करेगा, वो आपकी बदखोई नहीं करेगा।
ये बात सच,
ये याद रखना आप।
ये बात सच है, बहुत बड़ी बात कही। आ,
चापलूसी करने से आपकी इज्जत जाएगी, ये मैं आपको लिख के दे दूं।
क्या बात है, क्या बात, क्या बात,
जिसकी चापलूसी कर रहे हो, जिसको सर पे चढ़ा रहे हो, वो आपको पैर की जूती में ही रखेगा, क्योंकि उसको पता है कि आप चापलूस हो।
ओ हो हो, ओ हो, ओ हो,
वो तो है ही।
लेकिन आप अगर उससे कुछ फेवर नहीं ले रहे, आप चापलूसी नहीं कर रहे, भले आप कड़वा बोलते हो। मैं ऐसा जब अखबार में लिखता था तो मैं क्रिकेट खेल के आया था इंडियन एक्सप्रेस अखबार में, बिशन सिंह बेदी, उन्होंने मुझे कहा था, क्योंकि मेरे फादर की, मैंने आपको पहले ही बताया बचपन के वो दोस्त, और उन्होंने कहा था तू कड़वा लिखता है, बड़ा अच्छा लिखता है।
हम्म हम्म हम्म, वाह क्या बात
फिर वक्त वक्त सिखाने वाले लोग थे।
और यही बात मुझे अभिनव बिंद्रा ने एक बार बोली थी जब मैंने अखबार छोड़ा था।
हाँ, जरूरी नहीं है कि आप कड़वा ही लिखो,
जब मैंने अखबार छोड़ा था तब उन्होंने मुझे कहा था, अरे आपने छोड़ दिया आ, मतलब प्रिंट। मैंने कहा हाँ। तो उन्होंने कहा अच्छा, मैं तो यार पढ़ता था, आप थोड़ा मेरा वही था कि बट वो जो मैं मानता हूँ आपके, बट जो बेसिक पॉइंट जो मैं ये बोल रहा था, मैं ये बोल रहा था कि भाई टैलेंट विदाउट सचिन तेंदुलकर 24 साल इंडिया के लिए खेल गए ना।
वो मत आप कंपेयर कीजिए हमारे साथ।
नहीं नहीं, मैं वो तो अलग चीज है,
नहीं, मैंने इसीलिए कहा है वो लोग फिल्म स्टार हो, क्रिकेटर हो।
उनका लाइफ स्पैन कम होता है कंपेयर टू मे बी आपको देखिए कितने साल हो गए, आपको कितने साल,
अरे राहुल, मैं कुछ और कह रहा हूं, मैं कुछ और कह रहा हूं, मैं कुछ और कह रहा हूं। सचिन तेंदुलकर को आपने मौका दिया, एहसान नहीं किया। श्रेयस अय्यर को मौका दिया, एहसान नहीं किया।
वही बोल रहा हूं ना,
है।
वो टैलेंटेड थे, उनको अपॉर्चुनिटी की
हमारी मैं बात नहीं, नहीं, मैं, मैं, अरे राहुल, मैं ये कह रहा हूं, हमारे प्रोफेशन में स्टार बनाए जा सकते हैं, स्पोर्ट्स में, फिल्म, बाकी जगहों पे स्टार बनाए नहीं जाते, वो खुद बनते हैं।
मैं आप दोनों की बात मानता वाह, एक
वो तो
हमारे तो मुझे अभी भी याद है शाहरुख खान का एक इंटरव्यू था, आई थिंक आज से 15-20 साल पहले, मैंने टीवी पे सुना था, अखबार में पढ़ा था, और मैं बार बार लोगों को कहता हूं जिनको गलतफहमी हो जाती है। शाहरुख खान ने बोला था, you show a door 8 times on TV it becomes a star. एक खाली दरवाजे, खाली दीवार को 8 बार दिखा दो टीवी पे, वो दीवार और वो दरवाजा बन जाता है स्टार। तो हम लोग क्या है? सो पॉइंट इज कि ठीक है,
आप
अच्छा, राहुल राहुल का ये कहना है कि आपको अपॉर्चुनिटीज मिलती हैं, मौके मिलते हैं, अगर आप में टैलेंट नहीं है तो आप सरवाइव नहीं कर पाते। और आ, विक, विक्रांत बहुत ही हम्बल हैं, बहुत ही ऑनेस्ट हैं,
बिल्कुल सिंपल सी हमने कहा,
नहीं नहीं मैं कड़वा भी बोलता हूं।
और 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 इन्होंने ये कहा कि भैया मुझे मुझे साथ मिला बड़े बड़े क्रिकेटर्स का, और जिनके सहारे और एक बड़ा ब्रांड मिला जिसके सहारे मैं यहाँ तक पहुँचा। ये ये आपकी मॉडेस्टी है, आप आप हम्बल हैं, हम इसकी इज्जत करते हैं।
वो भी फैक्ट है।
बार बार इशारा हो रहा है, ख़त्म करना है क्योंकि साढ़े छः बजे फिर से पॉपुलर न्यूज़ लेकर हम आएंगे।
जी जी जी,
आ, लेकिन आज राहुल, आ, विक्रांत, आप दोनों से बहुत हमेशा सीखने को मिलता है, हमेशा सीखने को
हम रोज, अरे सर
अरे सईद भाई क्या,
मिलता है।
ये ये है ग्रेटनेस।
हाँ ये
<laughs>
मैं नहीं सीरियसली, और ये मैं इनकी ग्रेटनेस ये होती है ना, वो स्टार है ना मैं स्टार हूं ना आप स्टार हो,
जी ओ ए टी और अब और सब और सबसे बड़ी बात आपको बोल रहे हैं मॉडेस्टी, आपको बोल रहे हैं आप मॉडेस्ट हो।
तो मैं नहीं हूं।
नहीं नहीं आप हो, नहीं नहीं मैं बोल रहा हूं वो बोल रहे हैं कि आप बहुत मॉडेस्ट हैं, हम्बल है।
इतना भाषण दे दिया मैंने यार।
ये होते हैं हम्बल, ये होते हैं मॉडेस्ट लोग,
मैं वही बोल रहा हूं, मैं वही बोल रहा हूं,
नहीं है आप,
नॉट दैट कि मैं बोल रहा हूं आप नहीं हो,
मैं वही मैं वही कह रहा हूं कि इनको भी कभी, इनकी जो फैन फॉलोइंग है ना,
पता है मुझे
अरे बाबा, अरे
हमारी इंटू टेन है, हमारा एक छोटा सा आ रहा है, मैं जानता हूं, खैर हाँ नहीं, इनकी एक होती पॉपुलैरिटी होना, एक होता प्यार होना।
इनका यूनिवर्स ही
इनको प्यार मिलता है,
सही बात है,
प्यार मिलता है इनको। और आ, मैं वही कह रहा हूं, लेकिन इंसान दूसरों की तारीफ करे वो इससे अच्छा इंसान कौन है?
एब्सोल्युटली।
तारीफ तो मुझे भी बड़ी अच्छी लगती है सुननी, आपको भी लगती होगी, आपको भी लगती होगी।
तो आप <laughs> तो आप हमेशा करते हैं। आज शू की तारीफ की, देखिए जूता देखिए कितना शानदार है, और और इनके सूट्स, हाँ, और इनके सूट्स
आपको मंगवाना भी है, आप इनको भी दे रहे हैं।
आप, आपका नंबर क्या है? शू का साइज क्या है?
नौ नंबर,
नहीं, 42 43।
ये फोर्टी टू फोर्टी थ्री अलग अलग ब्रांड्स में वेरी कर जाता है, वेरी वेरी कर जाता है।
नौ, हाँ यूके है फोर्टी, नहीं नौ, नौ नंबर कितना है
हाँ तो मेरे जैसा ही हुआ।
वो हम कर लेंगे, कर लेंगे, नहीं अभी तो ऑर्डर हो जाएगा, फिर ये नहीं कर सकते।
यूके?
एक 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 फिर और
ऑर्डर, दरख्वास्त आपके, मतलब यार आप भी यार अंडर एस्टिमेट कर रहे हो यार।
और
नहीं, एक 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 मैं आपको
ये जीन्स गिफ्टेड है, ये जूते गिफ्टेड है, ये जैकेट गिफ्टेड है। बस ये मैंने सात सौ रुपए की ये,
नहीं जैकेट, जैकेट तो खरीदी थी, जैकेट तो डिस्काउंट पे खरीदी थी, आई थिंक फोर्टी या फोर्टी थर्टी परसेंट।
वो तो डिस्काउंट भी मतलब वो मतलब वो दस हजार रुपए की जैकेट उन्होंने पांच सौ रुपए में दे दी थी।
अरे भैया शानदार,
और
सोचिए दस हजार रुपए की जैकेट पांच सौ रुपए में दे दी है और फिर बोल रहे हैं डिस्काउंट मिल गया, हमें भी दिलवा दो ऐसा डिस्काउंट आप।
शानदार, नहीं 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 <laughs> दस हजार, दस राहुल दस हजार रुपए की जैकेट कभी सोच भी नहीं सकते भैया।
क्या बात, ये देखिए फिर
अच्छा अच्छा सूट्स, सूट्स सुनिए सुनिए, अरे नहीं नहीं सबको जाना है, हमें भी जाना है, और वो नीतीश जी लगातार
सर मुझे वो जाना है, एक शो कर रहे हैं।
एक दिन सभी ने चले जाना है।
बोल रहे हैं, प्रोड्यूसर साहब हमारे।
कहाँ पे बोल रहे हैं लेकिन आप ईपी तो आपके पीछे झूठ बहुत बोलते हैं यार आप।
ईपी लगाए ना?
गोली मैं पूछने लगा था।
अरे अब ये बोल दीजिए मैसेज आ रहा है।
तो खैर बहुत सारी और बातें थी, लेकिन बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया राहुल, बहुत अच्छा
कल मुलाकात करेंगे दोबारा।
अरे
लगा
Thank you sir thank you.
thank you so very much, आपने बुलाया।
Vikrant, बहुत अच्छा लगा। दोस्तों प्लीज़ अपना बहुत ख्याल रखिएगा। Thank you very much, शुक्रिया।